तो हम बात कर लेते हैं कि सिस क्लास में एंडमिशन किस तरह के से होता है क्लास 6 में एंडमिशन के लिए आपको एक टेस्ट दना होता है उसके बाद अगर आपका सेलेक्शन टेस्ट में हो जाता है तो एक इंटर्विवी होता है ऐसे ही 9 का भी है ऐसे ही 1st का भी है तीनों क्लासेज में टैस्ट प्लस इंटिव्यू की बनियाद पर आपका एड्मिशन होता है इंट्रेंस में 1st 6 और 9 इन 3 ही टैस्ट में कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती वह से बच्चों को यह confusion होता है कि अगर वह कुशन गलत कर देंगे तो नेगेटिव मार्किंग हो जाएगी तो वह से बच्चे तो लगा कर इंग्लिष को पुच्चा जाता है अब इन 25 नमबर यह आपके जो हिंदी उर्दू और इंग्लिष के यह 25 नमबर बहुत इंप्ठिंट होते हैं क्योंकि इस में से आपको कम से कम 40 लाना जरूरी है अधर्वाइस आपको आपको से स्लेक्ट नहीं कि यह सकता आपको कम से कम 40 20 पर्सेंट मांक्स लाने है यानि कि आपको 10 प्रक्राइं स्कोर करने ही है जिसके से कम रहे जाएंगे उनका भागी का पर्ट यानि कि साइंस और जो आपका मैटमेडिक्स है वो चैक नहीं होता तो बच्चों को इन तीनों पार्टस पे भी गौर करने की जरूत होती है तीनों पार्टस ज़रूरी है इनको कौलिफाई करने आदरवाइज आप का SI乾' hell कौलिफाई ॉं आपका चेक की नहीं होगे वाला पार इसे ही अब मात करें अगर क्लास नइन तक तो क्लास नायद में भी सब्जेक्ट होते हैं उसमें भी सेब प्रोसीजर है कि आपको इंगलिश हिंदी और उर्दू में तीनों मिलाकर कम से कम 40% मार्क्स आना जरूरी है यानि कि वह टैन मार्क्स वह आप लाते हैं तभी वह आपका बाकी के जो साइस का पार्ट है वह आप आपको अच्छी इंफॉर्मेटिव के बारे में वीडियोस हम बना कर देते रहेंगे उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी हमारे चैनल को सब्क्राइब और शेयर जरूर करें थैंकी बेरिबर्च कर दो